मेवात का इतिहास क्या है? मेवात ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण क्षेत्र है जो दिल्ली के दक्षिण में स्थित है। इसका नाम इसके निवासियों मेव से लिया गया है। मेव की भूमि मेवात की उत्पत्ति इसके आदिवासी निवासी मेव आदिवासी लोगों से हुई है। ये क्षेत्र एक विशिष्ट जातीय और सामाजिक सांस्कृतिक क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। मेवाती कौन सी जाति में आते हैं? इन्हें मेवाती भी कहा जाता है। ये हरियाणा के मेवात जिले तथा राजस्थान के अलवर और भरतपुर जिलों में निवास करते हैं। हरियाणा के नूंह, पलवल और फरीदाबाद जिलों में मेवाती मुसलमानों की अच्छी आबादी रहती है। मेवात का पुराना नाम क्या है? दोस्तों, मेवात नूंह के नाम से जाना जाने वाला एक नया जिला पूर्वोक्त पांच ब्लॉकों के अस्तित्व में आया। यह क्षेत्र 1507 वर्ग किमी में फैला हुआ है। 443 गांव और पांच छोटे शहरों में तकरीबन 15 लाख लोग रहते हैं मेवाती मुसलमान। ये क्षेत्र हरियाणा के सबसे पिछड़े क्षेत्र में से एक माना जाता है। मेवात का राजा, अब बात करते हैं मेवात के सबसे पहले वली की। दोस्तों, कोटला के राजा नाहर खान दिल्ली सल्तनत के शाही दरबार में एक ऊंचे पद पर थे। तेरह सौ बहत्तर में फिरोज शाह तुगलक ने उन्हें मेवात का राजा बना दिया था। मेवात में मुस्लिम आबादी कितनी है? सामाजिक वर्गीकरण की बात करें तो यहाँ सबसे ज़्यादा मेव मुसलमान रहते हैं, जिन्हें मेवाती मुसलमान कहा जाता है। आंकड़ों के मुताबिक मेवात ज़िले में मुसलमानों की तकरीबन पंद्रह लाख लोगों की आबादी रहती है। इसके बाद तकरीबन ढाई लाख हिंदू और करीब चौदह सौ पचास जैन धर्म के लोग रहते हैं और करीब बारह परसेंट ईसाई धर्म को मानने वाले लोग मेवात में रहते हैं और तकरीबन दस परसेंट सिख समुदाय के लोग मेवात ज़िले में निवास करते हैं।
अब बात करते हैं मेवाती भाषा कौन बोलता है। मेवाती फारसी अरबी एक इंडो आर्यन भाषा है जो मुख्य रूप से मेव लोगों द्वारा बोली जाती है। मेवात क्षेत्र अलवर और भरतपुर राजस्थान के ज़िले, हरियाणा के नूंह ज़िले में इसके 30 लाख वक्ता हैं। मेवात के लोग कैसे होते हैं? उदाहरण के लिए हरियाणा के मेवात में रहने वाले मेव मुसलमान इस्लाम धर्म को मानते हैं, लेकिन उनके रीति रिवाज और संस्कृति हिंदुओं से काफ़ी मेल खाती है। यहाँ के मुसलमानों को राजपूतों का ही नहीं बल्कि और भी मुस्लिम जातियों का वंश माना जाता है। ये लोग दिवाली, दशहरा और होली जैसे कई हिंदू त्यौहार मनाते हैं, ऐसा पिछले इतिहास में लिखा गया है। मगर वर्तमान में मेव मुसलमान हिंदुओं का कोई भी त्यौहार नहीं मनाता। दरअसल बात ऐसी है, मेव मुसलमान हिंदू समाज के लोगों से मिलकर रहते हैं और हिंदू लोगों को अपना भाई समझते हैं, उनसे काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत भी करते हैं। अब बात करते हैं मेवात नाम का अर्थ क्या है। राजपुताने और सिंध के बीच के प्रदेश का पुराना नाम मेवात। दोस्तों, मेवात में कितने गांव हैं? 2016 में मेवात ज़िले का नाम बदलकर नूंह कर दिया था। मेवात एक सांस्कृतिक क्षेत्र है जो हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश राज्य तक फैला हुआ है। ज़िले में नूंह, तावड़ू, नगीना, फिरोजपुर, झिरका, इंद्री, पुन्हाना और पिनंगवा कुल मिलाकर चार सौ इकतीस गांव और दो सौ सत्तानवे पंचायतें शामिल हैं। मेवात के झगड़े की बात भी हम कर लेते हैं। 2015 के बाद मेवात में मॉब लिंचिंग और अल्पसंख्यक समुदाय के खिलाफ हिंसा बढ़ी है। पिछले साल फरवरी के महीने में नासिर और जुनैद नाम के शख्स की हत्या हो गई थी। दोनों राजस्थान के भरतपुर ज़िले के रहने वाले थे। अब बात करते हैं मेवात में कितने हिंदू मारे गए। हरियाणा के मेवात नूंह में हिंसा हुई थी, आप लोगों ने भी देखा होगा न्यूज़ में। हज़ारों वीडियोज़ अपलोड हो चुके हैं यूट्यूब पर।
नूह हिंसा को लेकर लोगों ने तरह तरह की बातें बनाई, लेकिन सच हमेशा कड़वा होता है। मैं आपको बता रहा हूँ, मेवात ज़िले में अभी तक कोई हिंसा मेवाती समुदाय के लोगों ने नहीं की है। मेव मुसलमान अल्लाह पर भरोसा करते हैं और खुदा के लिए अपनी जान भी दाव पर लगा सकते हैं। मेवात के मुसलमान जितनी मोहब्बत अपने मुसलमान भाइयों से करते हैं ना, उतनी ही मोहब्बत भारत में रहने वाले और मेवात में रहने वाले हिंदू लोगों से भी करते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब बात करते हैं मेवात की स्थापना कब हुई थी। सबसे पहले 2 अक्टूबर 2004 को तत्कालीन मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला ने पुन्हाना में इसे गुड़गांव से अलग कर जिले का दर्जा देने की घोषणा की और इसका नाम सत्यमेवपुरम रखा गया। इसके बाद जब अप्रैल 2005 में कांग्रेस ने सत्ता हासिल की तो इसे दोबारा से जिला बनाने की अधिसूचना जारी की गई और इसका नाम बदलकर मेवात कर दिया गया। मेवाती घराने के संस्थापक कौन थे? दोस्तों, मेवाती घराना या जयपुर मेवाती घराना घग्गे नज़ीर खान द्वारा संस्थापित एक भारतीय संगीत घराना है। मेवात के लोगों ने किस शासक का विरोध किया था? दोस्तों, उस महान मुस्लिम शासक का नाम था हसन खां मेवाती, जो एक मेव मुस्लिम शासक था, जिसने बाबर के सहधर्मवादी प्रस्तावों को ठुकराने और एक हिंदू राजा राणा सांगा के पक्ष में ये इशारा किया कि मैं हिंदुओं के साथ खड़ा हूँ और अपने देश के लिए तब तक लड़ूंगा जब तक मेरे जिस्म में जान बाकी है। बाबर ने खानवा की लड़ाई जीत ली और भारत में मुगल शासन स्थापित करने की दिशा में पहला कदम उठाया। नूह हिंसा क्यों हुई थी? पुलिस ने कहा कि यात्रा को नूह के खेड़ला मोड़ के पास लोगों के एक समूह ने रोक दिया और जुलूस पर पत्थर फेंके। कुछ ही देर बाद कारों में भी आग लगा दी गई। दोस्तों, मोनू मानेसर का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा। पिछले कुछ महीनों में आप लोगों को ये बात भी सुनने में आई होगी कि नूह मेवात में लड़ाई हो चुकी है, मगर मेरे दोस्तों वो लड़ाई चंद गलत लोगों की वजह से हुई थी। मुस्लिम समुदाय में और हिंदू समुदाय में थोड़ी सी हिंसा हुई थी। बजरंग दल का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा। बजरंग दल के तकरीबन पाँच हज़ार लोग जो हिंदू समाज से थे, हाथों में डंडा, सरिया और बंदूकें लेकर पहुंच जाते हैं मेवात। मेवात में जाकर डीजे बजाई जाती है, राम के नाम से नारे लगाए जाते हैं और बेतुकी ऊंची आवाज़ में जो लोगों को तकलीफ़ देती है, उस आवाज़ में लोगों को चैलेंज किया गया। मेवात के लोगों को ये चैलेंज किया गया कि हम तुम्हारे बाप हैं और हम मेवात में आ रहे हैं, अगर दम है तो मुकाबला करो। तब जाकर मेवात के लोगों ने बजरंग दल के लोगों को पीटा, बुरी तरह से घसीटा और उनकी कमर तोड़ दी। कमर तोड़ जवाब दिया मेवात के मुस्लिम लोगों ने। एक और बात मैं आपको बता देता हूँ, मेवात के जो मेव मुसलमान, जिनको मेवाती मुसलमान भी कहा जाता है, ये बड़े ज़िद्दी होते हैं। अगर एक बार किसी बात पर अड़ जाएं तो पीछे हटने का नाम नहीं लेते, फिर चाहे कुछ भी हो जाए या फिर इनकी जान ही क्यों ना चली जाए। ये बड़े ज़िद्दी होते हैं, इनसे पंगा किसी को भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये देशभक्त हैं और अपने देश के लिए कुछ भी कर सकते हैं मेवात के मुस्लिम लोग। हसन खां मेवाती जो अलवर रियासत का राजा था, उसने बाबर के ख़िलाफ़ जंग लड़ी और राणा सांगा का साथ दिया। राणा सांगा एक हिंदू शासक था। हिंदू राजा का साथ देकर अपनी देशभक्ति का सबूत पेश किया हसन खां मेवाती ने। मगर आज वर्तमान में गलत सोच वाले लोग हसन खां मेवाती के बारे में।